Hello students, तो देखिए आज हमारा topic रहेगा राज्य सचिवाले और मुख्य सचिव तो मुख्य सचिव के बारे में हम इसके बात पढ़ेंगे, सबसे पहले हम राज्य सचिवाले की बात करेंगे आपके लिए बिल्कुल new topic है, तो चलिए समझते हैं इसको बहुती सरल सब्दों में पहले समझाने की कोशिश करूँगी राज्य सचिवाले यानि की सचिव का आले, सचिवाले शब्द का आसे है सचिव का कारेले, जहां पर वो सचिव जो है वो कार्य करेगा ये सचिव कौन होता है, सचिव जो है वो मंत्री का प्रमुक सलहकार होता है, उसे अपने इस कारे को पूरा करने के लिए एक कारेले की जरुरत होती है और यही कारेले जो है वो है सचिवाले कहलाता है, ठीक है, राज्य सचिवाले जो है वो बिटिश शाषन की देन है राज्य इस्तर पर मुख्य मंत्री और उसकी जो मंत्री परिशद है उसके सदस्यों को आवश्यक सलहा और परामर्ष जो की प्रशाशनिक तोर पर दी जाए तो वो इन सलहकार के द्वारा ही दी जाती है इन सच्चिव के द्वारा ही मंत्रियों को दी जाती है ठीक है? हमने देखिए राजयपाल पढ़ा तो राजयपाल जो है, उन्हें कोई भी हेल्प चाहsemble होती है तो वो मुख्य मंत्री से कहते हैं मुख्य मंत्री जो है अपनी मंत्री परिशत से सलह मसरा करके और अपनी बातों को राजयपाल तक पहुँचाते हैं बहुत ही सरल सब्दों में आपको बता रही हूँ अब देखिए जैसे की मान लिजिये कोई भी सिक्षा सम्मंदी कोई बात है तो राज्य पाल को सलहा चाहिए तो वो मुख्य मंत्री से ही पूछते हैं उनसे परामर्स मांगते हैं मुख्य मंत्री को देनी पड़ती है तो मुख्य मंत्री जो है वो अपने मंत्री गंड से ये सारी चीज़े पूछते हैं ठीक है और सलहा मसुरा करते हैं यहाँ पर देखिए एक मंत्री जो है वो है राजनितिक तोर पर दक्ष है कुसल है लेकिन प्रशाशनिक तोर पर क्या वो दक्ष होता है जरूरी नहीं है कई मंत्री जो हाँ वो हम देखते हैं कि दसवी पास होते हैं मंत्री बन गया चाहे वो चिकिस्सा मंत्री हो सिक्षा मंत्री हो क्योंकि हमने देखा योगिताओं के बारे में क्या कहीं आपने ये देखा कि योगिताओं में कि इतना पढ़ा लिखा होना चाहिए चाहे वो राज्यपाल हो, मुख्य मंत्री हो या कोई मंत्री परिशद में कोई मंत्री हो कहीं भी नहीं लिखा है क्योंकि राजनितिक तोर पर कुसल होना चाहिए वो इंसान बन सकता है मन्तरी ठीक है चाहे मुक्हे मन्तरी ही क्यों न हो वहाँ पर केवल उम्र की बात की गई है तो हमारे देश को चलाने के लिए सुचारु रूप से चलाने के लिए राजनीती के साथ जो है वो प्रशासनिक तोर पर दक्ष होना ये भी चाहिए अब मंत्री जो है वह अपने सच्चिव से सलहा लेंगे ठीक है तो जो सच्चिव होते हैं वो बहुत पढ़े लिखे होते हैं IES, IPS जो है इस पोस्ट पर होते हैं और इन्हें कई वर्शों का अनुभव भी होता है तो ये जो मंत्री हैं ये सच्चिव से सलहा लेते हैं ठीक है उसके बाद ही जो है वो आगे बात जो है वह चाहती है कि हाँ ये जो है बात बिल्कुल सही है और इस पर ये ये कारवाई होनी चाहिए मुख्य मंतरी के द्वारा राजय पाल को ये सूचित कर दिया जाता है राजय पाल जो है इनके नाम से जो भी प्रस्ताव होता है उस पर signature हो जाते है और फिर वो हमारे सामने पेज हो जाता है ठीक है बजट की बात करते हैं तो मुख्य मंत्री ने बजट में ये गोशना कर दी कि जो है चिकिस्सा पर इतना खर्च किया जाएगा इतने जो है हॉस्पीटल खोले जाएगे सिक्षा पर इतना खर्च किया जाएगा इतने जो है वो इंग्लिस मीडियम स्कूल खोले जाएंगे या फिर हिंदी मीडियम स्कूल खोले जाएंगे ठीक है अब जो मुख्य मंत्री है तो उन्हें तो politics जो है वह आती है इतना ज़्यादा गहराई से कि कहां पर क्या करना है कै कैसे करना है इतनी ज़्यादा नॉलिज वो नहीं रखते हैं क्योंकि उनकी लाइफ जो है वो बहुत बिजी रहती है politics में तो यहां पर यह जो सचिव होते हैं यही जो है इन चीजों की बारे में जानकारी देते हैं क्योंकि प्रशाशनिक तोर पर इन्हें ही नीतियों का क कैसे निर्मान करना है नीतियों को कैसे जो है वो है लागू करवाना है ठीक है या किस तरीके से जो है जो बजट समंधी कार्रे है जो भी हो रहा है उसको कैसे जो है उस पर कहां पर कितना खर्च करना है तो यह सभी बातें जो है मंत्री जो है वो इन सचिव से ही पूछते ह सचिव जिनको इन सभी चीजों की जानकारी होती है ज्यान होता है तो ये तो बिल्कुल सरल सब्दों में मैंने आपको समझा दिया है ठीके कि राज्य पाल जो है वो मुख्य मंत्री से सारी चीज़ें जो है वह है परामर्स के तौर पर लेते हैं मुख्य मंतरी अपनी मंतरी परिश вас से चलह करती है मंतरी जो गण होते हैं उनके पीछे जो ये सचिव होते हैं ये जो कारयले में, राज्य सच्षिवाले में जो भी कारय करते हैं तो इसको है आगे मंतरियों तक पहुंचाते हैं ठीक है अब देखिए कि जो सचिवाले का सरवोच राजनितिक अधिकारी यदि हम बात करें वो तो मुख्य मंतरी है राजनितिक अधिकारी इस राज्य सचिवाले का ठीक है लेकिन सरवोच प्रशाशनिक अधिकारी जो है वह कौन कहलाएगा तो वो मुख्य सचिव कहलाएग प्रशाशनिक अदिकारी तो आप ध्यान दें राजनेतिक अदिकारी सचिवाले का कहलाएगा मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव जो है वह है प्रशाशनिक अदिकारी कहलाएगा सचिवों की न्युक्ति का निर्ण अंतिम रूप से जो मंत्री के अनोपचारिक परामर्स के बाद ही मुख्य मंत्री करते हैं ठीक है और राज्य जो सचिवाले है इसमें विविन विभाग जो है वो आवंटित किये जाते हैं विभाग जो है वो वर्गी करत किये जाते हैं और प्रतेग विभाग के सबसे उपर जो है वो सचिव होते हैं मुख्य सचिव होते हैं एक सचिव एक मंतरी के अधिन कारे करे तो ये जरूरी नहीं है वो एक से अधिक मंतरियों के साथ भी कारे कर सकता है ठीक है लेकिन सचिव जो है वो किसी भी मंत्री विसेश का सचिव नहीं बलकि सरकार का सचिव कहलाएगा ठीक है मंत्री जो है वह है अपनी इच्छा से उनको कोई भी कारे जो है प्रशाशनिक तोर पर करने के लिए नहीं कह सकते पर्सनली नहीं कह सकते ठीक है क्योंकि वह है सरकार का सचिव होता ह तो जो भी सचवाले में नीती निर्मान है जो भी कारे करम जो है जो भी तैयार किये जाते हैं नीतियों कारे करमों को लागू किया जाता है ठीक है तो ये राज्ये सचवाले द्वारा ही जारी किये जाते हैं तो आपको ये समझ में आया होगा तो यहाँ पर एक और एक्जामपल जो है जो कि आप समझिए कि मान लीजिए कि एक जो बिजनिस है ठीक है बिजनिसमेन का जो नाम है वह कुछ भी है कुछ भी है राम कुमार ही है ठीक है लेकिन राम कुमार का जो बिजनिस है उसमें बहुत सारे करमचारी जो है कार्या कर रह उसने जो है वो बहुत सारे पड़े लिखे लोगों को भी वहाँ पर रखा हुआ है CA रखा हुआ है ठीक है चार्टर अकाउंटेंट रखा हुआ है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो की knowledge रखते हैं जो भी business उसके दोर किया जा रहा है उसके पीछे यहाँ पर पड़े लिखे लोग जो हैं वही कार्य कर रहे हैं लेकिन यदि कोई पूशता है कि यह business किसका है तो यह रामकुमार का business है ठीक है तो जैसे कि मुख्य मंतरी को ही आगे हम जानते हैं उसके पीछे किन लोगों ने नीतियों का निर्मान किया यह आम लोग नहीं जानते हैं तो जो भी नीती निर्मान होती है जो भी कारेक्रम तैयार किये जाते हैं तो राज्य सच्चिवाले के द्वारा ही किये जाते हैं ठीक है, तो यह आपको समझ में आया होगा, तो मुख्य मंत्री हैं, राज्य पाल हैं और जो अन्य मंत्री गण हैं, तो वो राजनितिक अधिकारी के तौर पर जो हैं वह आते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका कोई ऐसा फिक्स नहीं होता है, कि ये जो हैं, दस या बारा वर्ष त जो हैं जो कि बहुत अच्छे तरीके से नीति निर्माणों की जो है वो जानकारी उपलब्ध करवा सके ठीक है सहायता कर सके तो चलिए अब हम नोट्स के द्वारा पढ़ते हैं तो देखिए सच्चिव जो है वो मंत्री का प्रमुक सलाकार होता है और उसे अपने इस कारे को पूरा करने के लिए एक कारेले की जरूरत होती है यह कारेले ही सच्चिवाले कहलाता है ठीक ह सच्चिव का आले अतहर राज्य सरकार के समझत विभागों के राज नीतिक प्रशाशनिक प्रमुक जिस कारेले में बैठ कर राज्य के लिए नीति एवं विधी का निर्मान निर्धारन करते हैं उसे राज्य सच्चिवाले कहा जाता है तो यहां सच्चिवाले का अर्थ यह नहीं है किवल सच्चिव ही यहां पर बैठेंगे यह बात भी ध्यान रखिए कि जो सच्चिव का आले मैंने आपको बताया तो यहां पर सच्चिव के साथ साथ यानि प्रशाशनिक अधिकारियों के साथ साथ जो राजनितिक अधिकारी हैं वह भी यहां पर बैठेंग तब ही तो जो भी नीती जो है वो बनाई गई है वो इनको पता चले ठीक है तो चलिए अब हम नोट्स के साथ जो है वो यहां समझेंगे सचिव मंतरी का प्रमुक सलाकार होता है बात कर ली हमने उसे अपने इस कारे को पूरा करने के लिए एक कारेले की जरत होती है और जिसे हम सचिवाले कहते हैं अतहे हैं राज्य सरकार के समझत विभागों के राजनितिक और प्रशाशनिक प्रमुक जिस कारेले में बैठ कर राज्य के लिए नीती एवं विधी का नेधारन करते हैं उसे राज्य सची वाले कहा जाता है जहां पर नीती और विधी यानि कोई भी कानून जो है उसका नेधारन किया जाता है जहां पर राजनितिक अधिकारी और प्रशाशनिक अधिकारी दोनों ही जहां पर बैठ कर जो है नेधारन करेंगे उसे राज्य सची वाले कहते हैं अनुछेद 154 एक राज्य की कारेपालिका सक्तिय राज्य पाल में नहित होती है हमने बात की थी र अधिकारी जो है वो यही है जो हम बात कर रहे हैं ठीक है सचिव अब देखिए सची वाले की आवशक्ता जो है वह क्यों पड़ी तो सची वाले की आवशक्ता नीती निर्मान में योगदान के लिए बनी नीती कैसे उसका निर्मान किया जाए नियोजन किस तरीके से किया जाए तो ये सभी कारे करने के लिए सची वाले की आवेशक्ता हुई राजनितिक कारेपालिका की अस्थेर्था एवं निपूरता राजनितिक कारेपालिका जहाँ पर कौन-कौन आजाएंगे राजयपाल, मुख्यमंत्री और मंत्री परिशद तो ये लोग जो है वो इतने ज्यादा निपुड नहीं होते हैं इन कार्यों में कोई भी नीती निर्मान हो जिस तरीके का प्रशाशने कार्य होता है इसमें ये लोग निपुड नहीं होते हैं और अस्थिर्ता यानी कि ये लोग जो है इनका जो पद है वह इस्थाई नहीं होता है कभी भी इनको इनके प विधी सम्बंदी जो कार्य होते हैं वो कठिन होते हैं जो की राजनितिक अधिकारी के बसकी बात नहीं होती है उनको तो politics ही आती है हम सभी जानते हैं politics वाला जो है वो quality बहुत अच्छे से करना जानता है तो विधी सम्बंदी कानून जो है वह किस तरीके से बनाया जाएगा कोई भी विधीयक जो है वो अधिनियम जो है वो कैसे जो है वो बनेगा कैसे कानून जो है वह बनेगा और कोई भी कानून बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा ठीके ये कानून बनेगा तो ये सही रहेगा या नहीं रहेगा तो इस वज़े से राज्य सची वाले जो है उ उनको जो उनकी बैठकों की जो कारे सूची बनाना ये सब भी इनका ही कारे होता है जो भी कारेवाई हैं इनका आलिखन जो है ये कौन करता है ये राज्य सचिवाले के जो सचिव लोग हैं वही करते हैं ठीक है मंत्रियों से संबंदित विश्यों के जो आखने हैं सूचना ज समा कलन प्रक्रिया के तुरंत बाद जैपुर में की गई ठीक है तो इंपोर्टेंट लाइन है एक्जाम में पूछी जा सकती है राज्य की समा कलन प्रक्रिया क्या है जो 30 मार्च 1949 को हम राजिस्थान दिवस मनाते हैं ठीक है उसी वक्त यानि राजिस्थान एकी करण का जो चौथा चरण है तो उस समय ही राज्य सच्चिवाले की स्थापना की गई प्रारंब में राज्य सच्चिवाले की स्थापना विधायक निवास भवन में की गई अप्रेल 1999 में उसके बाद विधायक निवास भवन से वर्तमान भवन में स्थानतरित किया गया तो अब आप से कोई पूछे कि राज्य सच्चिवाले जो है वह कहां है तो आप क्या बताएंगे जैपुर में है ठीक है वर्तमान में राज्य सच्चिवाले का मुख्य उद्देश से राजनितिक कार्य पालिका को नीती निर्मान और विधाई कार्यों में हर संभव साहता करना है तो ये भी आप ध्यान में रखें कोश्चन क्या बनेगा स्टेट्मेंट वाले कोश्चन में ऐसे ही पूछा जाएगा कि जो राज्य सच्चिवाले है वह राजनितिक कार्य पालिका को जो सहायता प्रदान करता है तो वह कौन-कौन से सहायता प्रदान करता है तो वहां नीती निर प्रक्राश्मान और विधाई कार्डियों में हर सं६व सहायता प्रदान करता है, राज्य, सचिवाला, इसका काम यही होता है, ठीक है, राज्य में जो भी प्रशास्निक कार्य किये जाएंगे, वो इनका मुख्य उद्देश्य होता है, उसमें हर सं६व कोशिश करना कि जो राजनितिक कार्य पालिका है, इनको हैल्प मिले, राज्य सचिवाले में मंत्री परिशद के सभी सदस्य, सचिवगण और संपून करमचारी मंदल बैट कर कार्य करते हैं, तो यहां मंत्री परिशद के भी सदस्य हैं, सचिवगण भी हैं, और जो संपून करमचारी मंदल हैं वो सभी मिलकर यहां पर कार्य करते हैं ठीक है तो यहां पर जो है वो मंत्री परिशद भी आ गई सचिव गंड भी आ गई ठीक है जो भी विभाग दिये गए हैं उनके सभी जो सचिव हैं वो आ गई ठीक है अतरिक्त जो और भी सचिव होते हैं वह भी शामिल हो गई उपसच अनुभाग अदिकारी ठीक है तो यहां पर शामिल होते हैं और यहां पर सर्वोच इस्तर पर जो है वह है कौन होता है प्रशासनिक इस्तर पर मुख्य सचिव शामिल होता है और राजनितिक इस्तर पर मुख्य मंत्री यह भी कुश्चन जो है वो एक्जाम में आ सकता है तो प्रशासनिक इस तर पर यदि पूछे राज्य सचिवाले में कौन है सीर्स इस तर पर तो मुख्य सचिव हैं। इसी सचिवाले में राज्य प्रशासन से संबंदित नीतियां और कारिक्रम तैयार किये जाते हैं। संपूर्ण राज्य प्रशाशन की कुसलता राज्य सचिवाले के कुसल संचालन पर निर्वर है अब हम देखेंगे राज्य सचिवाले का संगठन तो ये संगठन जो है वह है कैसे होता है राज्य सचिवाले का राज्य सचिवाले जो है वो बिभिन्न विभागों में बठा रहता है ठीक है और प्रतेग विभाग का राजनेतिक प्रमुक जो है वो एक मंतरी होता है जिसे कैबिनेट इस तर के मंतरी का दर्जा मिला होता है और प्रतेग विभाग में एक प्रशाशनिक प्रमुक भी होता है जिसे प्रमुक सासन सचिव कहा जाता है तो हमने जो है ये वहकार्य करता है ठीक है उपसचिव जो होते हैं जो हम देखते हैं IAS भारतिय प्रशाशनिक सेवा जो अधिकारी है भारतिय वन सेवा यानि IFS भारतिय पुलिस सेवा IPS और जो RAS है ठीक है RPS है तो ये राजेस्थान सचिवाले सेवा और अन्य विस्षिस्ट सेवाओं जैसे विधी, सांखेकी, किसी से भी हो सकते हैं और उपसचिव के बाद जो हैं जो 4th grade के जो करमचारी होते हैं वह है रहते हैं सासन सचिव जो है वो अपने अधीनलस्थ इस्टाब जो है उसपर कंट्रोल रखता है ठीके है। और उप सचिव साचन सचिव द्वारा सौपे कार्यों को करते हैं. तो मुख्य मंत्री के परामर्ज के आधार पर राज्य पाल द्वारा राज्य में विभागों का निर्मान किया जाता है. तो विभागों का निर्मान जो है वह कौन करता है? यहाँ पर राज्य पाल द्वारा किया जाता है किसकी सलहा पर किसके परामर्स पर मुख्य मंत्री के परामर्स पर विभागों द्वारा राज्य प्रसाशन का संचालन किया जाता है यह राज्य प्रसाशन का सीर सस्त यारे सबसे उपरी कार्यले होने के साथ सक्तियों का केंदर बिंदू भी होता है तो हम देखते हैं कि राज्य प्रशाशन का ये सबसे सीरसस्त कार्यले है सभी सक्तियों का केंदर बिंदू जो है वो यही है जो भी कार्य जो भी नीतियां हमें दिखाई दे रही है पाहर निकल कर तो वो सभी इसी पर depend है इनी के द्वारा जो है वो वास्तव में कार्य हो रहा है चाहे वो वित्त विभाग से संबंदित हो वन विभाग से संबंदित हो या जल विभाग से संबंदित हो परेटन विभाग ठीक है निर्वाचन विभाग से संबंदित हो तो कार तो असल में यही कर रहे हैं, राजनितिक कारेपालिका के सीर्स पर मुख्य मंत्री होता है, जिसके अधीन मंत्री मंडल इस्तर के मंत्री हैं, राज्य मंत्री हैं, उप मंत्री हैं, संसद्य सचिव होता है, तो पूरी कैबिनेट जो मंत्री हैं वो होते हैं, राजनितिक पलिका के सीर्स पर कौन है मुख्य सचिव है मैंने आपको बता दिया था कि कुष्चन जो है वो किस तरीके से एक्जाम में आ सकता है इससे संबंधित यही पूछा जाएगा कि राजनितिक स्थर पर जो है कौन है मुख्या यहां तो मुख्य मंत्री हैं और प्रशाशनिक इस तर पर पूछा जाए तो मुख्य सचिव हैं वह राज्य सचिवाले का प्रधान अधिकारी होने के साथ साथ मुख्य मंत्री एवं संपून मंत्री मंडल का प्रमुक परामर्श दाता है संपूर्ण राज्य सचिवाले कुछ विभागों में विभाजित रहता है पर तेक विभाग का प्रशाशनिक अध्यक से ये सासन सचिव कहलाता है एक दो विभागों को छोड़ कर प्रशाशनिक सेवा के वरिस्ट अधिकारी होते हैं तो मैंने आपको बता दिया कि अखिल भागों को छोड़ कर ये राज्यक अधिकारी ही होते हैं बहुत ही पढ़े लिखे लोग होते हैं बहुत ही अनुभवी लोग होते हैं तो जो हमने पढ़ा है वो इस चार्ट में ही है देखिए राजिस्थान सचिवाले का संगटनात्मक सोपान सबसे उपर राजनितिक प्रमुक कौन है मुख्यमंत्री है मंदरी मंदल इस्तर के मं मंत्री होते हैं जहां कैबिनेट मंत्री प्रथम स्रेणी के मंत्री हैं जो अपने विभाग के अध्यक्ष होते हैं ठीक है और इसके बाद जो है इनके नीचे जो राज्य मंत्री होते हैं ये इनको सलहा मशवरा सहायता जो है वह है देते हैं ये दूसरे दर्जे के जो है व ये मंत्री जो हैं वो कैबिनेट की बैठकों में बुलाने पर ही शामिल होते हैं, खुद की इच्छा से नहीं हो सकते हैं। वहीं पर जो उप मंत्री हैं, तो उप मंत्री जो हैं, वह कनिस्ट मंत्री कहलाते हैं, जो की कैबिनेट मंत्री और जो राज्य मंत्री हैं, इनके अधिन कार्या करते हैं, वहीं पर जो ये संसद्य सच्चिव हैं, तो ये संसद्य कार्या में मंत्री की हेल्प करते हैं, ठीक है राज्यों में संसद्य सचिवों की यदि न्युक्ति जो है वो पूछी जाए कौन करता है तो वो मुख्य मंतरी करते हैं ठीक है और इन सचिवों को सपत जो है वह भी मुख्य मंतरी के द्वारा ही दिलवाई जाती है अब देखिए राजनितिक इस्तरबर हमने देख लिया च सचिव है इसके अंडर में अतरिक्त सचिव है विसेश सचिव है फिर संयुक्त सचिव है उप सचिव है अवर सचिव है सहायक सचिव है अनुभाग अधिकारी है और इनकी भी साहता के लिए सीग्र लिपिक है वरिस्ट लिपिक भी होते हैं और कनिस्ट लिपिक भी होते है ठीक है तो उप सचिव के बाद जो ये अवर सचिव हैं सहायक सचिव हैं ठीक है जो राज्य सचिवाले सेवा के सदस्य होते हैं और इसके बाद जो अनुभाग अधिकारी होते हैं जो राजपत्रित होता है और ये राजिस्थान सचिवाले सेवा के माध्यम से पद ग्रहन कर ठीक है इसके बाद जो है जो ये सीग्र लिपिक हैं वरिस्ट लिपिक हैं कनिस्क लिपिक हैं इसके बाद जो है वो चतुर्थ स्रेणी के जो है करमचारी भी आते हैं तो सासन सच्चिव जो है वो अपने अधीनस्त जो स्टाफ है इस पर कंट्रोल रखता है तो ये चीज जो में रखें, पूछा जा सकता है, ठीक है, कि इनके जो है, सासन सचिव, इनके जो विभाग जो है, इसमें कौन-कौन आता है, सबसे उपर मुखे सचिव आता है, ठीक है, अतरिक सचिव होते हैं, उप सचिव, आवर सचिव, सहायक सचिव, अनुभाग अधिकारी होते हैं, तो वो एक तरीके की library जो है वो हम कहा सकते हैं कि राज्य सचिवाले जो है उनके पास एक बहुत बड़ी जो है वो library होती है जिसमे रिकॉर्ट जो है वो रहता है एक तो नवीन रिकॉर्ड रहता है और दूसरा एतिहासिक record वसक्रकाशन रहता है तो जो भी नीतियां जो नई बनी हैं, वो नए नवीन रिकॉर्ड में जो हैं वो लिखी हुई मिलेंगी, दूसरा जो एतिहासिक रिकॉर्ड है, जिन लोगों को सोध वगरा करना होता है, जिन सचिवों को, तो वो लोग इन बुक्स को पढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि यहां जो है, इन्हें ऐतिहासिक रिकॉर्ड मिलता है, ठीक है, तो जो भी जानकारें इनको चाहिए होती है, पुरानी, चाहिए नई, तो वो उसभी जो है, यहां पर रिकॉर्ड सेक्शन में मिल जाती है, उसके बाद देखिए, प्रसासनिक सुधार आयोग ने, निस सो छ्यांस सरसट के समय ये कहा कि सचीवों की संख्या जो है वो केवल दस होनी चाहिए ठीक है जो सचीव है उनकी संख्या केवल दस होनी चाहिए यदि काम जो है वहाँ पर अधिक है काम यदि अधिक है तो इन सचीवों की संख्या जो है वह दस से बढ़ानी नहीं चाहिए बलकि जो का उसको इन सचीवों के बीच में ही विभाजित कर दिया जाना चाहिए ठीक है अब देखिए अलग-अलग राजियों में जो है अलग-अलग विभाग जो है वो बनाए जाते हैं यानि कि कहीं पर 10 कहीं 13 जो है जैसे UPMP की बात करने तो वहां पर जो है वो आपको विभाग अध जो है बन सकता है इसके अलावा इस समिती ने ये भी कहा कि जो मंत्री होते हैं उनको मुख्य सच्चिव से लगातार जो है वहां सलहा लेते रहना चाहिए चाहिए कोई भी प्रसासनिक मामला हो जी के भनोत जो की मुख्य सच्चिव रहे तो इनकी अधिक्स्ता में न्युक्त राजिस्थान की प्रसासनिक सुधार समिती ने सच्चिवों की बढ़ती हुई संख्या पर गंभीर चिंता व्यक्ति की तो राजिस्थान के मुख्य सच्चिव रहे हैं जी के भनोत इन्हों सुझाव हैं जो दिये जाएं ठीके और जो कि प्रसासन से संबंदित हो तो उसमें 써 एक सुझाव इन्होंने यह दिया था कि सचिवों की बढ़ती हुई संख्या पर इन्होंने गंभीर еёत की थी ठीके तो आप ये ध्यान में रखियेगा कि सचिवों की संख्या पर चिंता व्यक्त किसने की थी किसकी अध्यक्सता में प्रशासनिक सुधार समिती जो है वो बनाई गई जी के भनोत उसके बाद देखें राज्य सचिवाले के क्या कारे होते हैं तो ये जीज़ हम लोग जो है वो जान चुके हैं कि क्या कारे होते हैं जैसे नीती निर्मान जो है कार्वे करना राज्य सचिवाले का कार्वे होता है मंतराले से सम्मंदित नीतियों के निर्मान में सचिवाले जो है वो मंतरी की हेल्प करते हैं फिर नीती परिवर्तन के लिए भी मंतरी को परामर्ज देते हैं कि इस नीती को परिवर्तित कर दिया जाए ये इसके लिए सही नहीं है मंतरी परिशाद द्वारा राज्य के लिए जो नितिगत निर्णे जो है लिये जाते हैं तो उनके लिए आवश्यक तथ्य हैं आंक्रे हैं पडामर्च जो है वह भी सचिवाले देता है ठीक है उसके बाद देखिए समन वयात्मक कार्य सचिवाले और राज्य प्रसासन में समनवे इस्थापित करना किसका काम है मुख्य सचिव का दायत है बीच में ये कड़ी का कार्य करता है सचिवाले सहायता तो राज्य सचिवाले राज्य मंतरी मंडल और उसकी जो विविन समितिया उनको उनके दिन प्रति दिन के कार्यों से सम्मदित सभी विश्यों पर सच्विय साहता प्रदान करने, उनकी बैठकों की कार्य सूची बनाने और उनमें की गई कार्यवायों का आलेखन आदी करने के लिए उत्तरदाई होती है। ठीक है जो भी आंक्रे सूचना पेस करते है और आवश्यक परामर जो है वो मंत्रियों को उनके विशय में देते हैं। फिर देखें प्रशास की नेत्रत्व प्रदान करना, तो मुख्य सचिव जो होता है उसके नेत्रत्व में राज्य सचिवाले ही समस्त राज्य के प्रशासन तंत्र को नेत्रत्व प्रदान करता है उसके बाद देखिए विधाई कार्य यानि विधी संबंदी कानून जो निर्मान करना है तो उससे संबंदी जो है ये इनका कार्य रहता है सचिवाले नीती कानून निर्मान करता है अधीनस्त संस्थाओं पर जो है वो नियंत्रन रखता है ठीक है सचिवाले और सचिवाले निर्धारित नीती को सही रूप से किस तरीके से प्रेशित किया जाना है यह भी इसका कार्य रहता है आर्थिक नियोजन सम्बंदी कार्य तो कहां पर कितना खर्च करना है किस नीती में कितना खर्च हो सकता है ये सब ही जो है कारे किसके हैं राज्य सचिवाले के वित्तिय एवं बजट संबंधी कारे तो बजट निर्धारन की अनुसार खर्च की प्रगती का मुल्यांकन करने का कारे जो है वो इसे सचिवाले द्वारा ही किया जाता है कार्मिक प्रशाशन एवं प्रशाशन सुधार राज्य सचिवाले जो है वो राज्य की कार्मिक नीतियों को तै करता है ठीक है लोग सेवकों की भरती हो गई जो मैंने आपको भी बताई पदोनती हो गई वेतन और आचार सहिता हैं सेवा सर्ते हैं इन सब ही को तै करना इसका बिंदू क्या है कि हमें जो है वो क्या समझ में आया यही समझ में आया कि सचिवाला राज्य सरकार का हिर्दय केंद्र है ठीक है क्योंकि राज्य सरकार जो भी कार्रे हो रहा है निती संबंदी बजट संबंदी वित्य संबंदी तो उसके पीछे जो कार्रे करता है वो यही है तो ये बिल्कुल हिर्दे केंदर है ठीक है ये पूरी जो राज्य सरकार है वो किस पर depend है इसी पर depend है प्रशाशनिक तौर पर इसी पर depend है राज्य सचिवाले के उपर ठीक है तो चलिए यहाँ पर हमने इस चीज को समझा आप लोगों ने क्या समझा थोड़ा सा रिवाइज जो है वो कर लेते हैं अब देखिए मैंने आपको सबसे पहले जो है वो राज्य सचिवाले के बारे में बताया कि राज्य सचिवाले क्या है राज्य का सचिव का कार्याल है ठीक है जहां पर जो मंत्री गण है जो की राजनितिक तौर पर कार्य करते हैं जो प्रशाशनिक और इसकी आवशक्ता जो है वो क्यों पड़ी क्योंकि राजनितिक कारे पालिका जो है वो इसमें निपुड नहीं होती है इसलिए इसकी आवशक्ता पड़ी राजनितिक कारे पालिका जो है वो बहुत जादा व्यस्त रहती है विधी सम्मंदी जो प्रक्रिया जिसकी उन्हे ज़्यादा नौलिज नहीं होती है इस वज़े से इस विभाग की आविशकता पड़ी ठीक है तो चलिए थोड़ा सा मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देती हूँ जिससे कि आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से ये चीज़े याद हो जाएंगी क्योंकि बिल्कुल नय को पूरा करते हैं ठीक है और राज्य सरकार के समस्त विभागों के राजनितिक है प्रशाशनिक प्रमुक जो है वो यहाँ पर बैठ कर नीतियों का निर्मान जो है वह करते हैं चाहे वो वित्ती संबंदी हो बजट संबंदी हो ठीक है तो यहाँ पर जरुत क्यों पड़त यह लोग बहुत ज़दा बिजी होते हैं ठीक है तो अती वियस्तिता के कारण भी सच्चिवाले की आविशकता होती है ठीक है और जो सच्चिव मंत्री का जो है वो प्रमुक सलहाकार होता है मंत्री जो है जो भी कुछ आगे जो हमें दिखाई देता है और हम लोग न्यूस प पीछे जो है राज्य सच्चिवाले के ही प्रमुक अधिकारी होते हैं ठीक है मुख्य सच्चिव जो है यहां पर सीर सिस्तर पर रहता है हमने राज्य सच्चिवाले देखा इसके बाद हम मुख्य सच्चिव जो है उनके बारे में पढ़ेंगे ठीक है मुख्य सच्चिव ठीके, बैटकों की विवस्था कैसे करनी है, कार्यवाहियों का record यहीं रखता है, बैटकों में जो भी मामले पेस किये जाते हैं, चाहे वो किसी विवाग से संबंदित हो, वो सभी मुक्य सचिव के माध्यम से ही पेस किये जाते हैं किसी मंतुरी के द्वारा, तो मंत्री मंडल की नीती निर्माण में आवश्यक सहायता सलहा देता है मुख्य सजिव तो उसी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे थेंक यू